आज मैं इस वक्त मौजूद हूँ सिवाल खास विधानसभा के गांव Nanu में। यहाँ आज हम आपको समस्या दिखाएंगे। आज हम तालाब पे ही बात करेंगे कि तालाब की निकासी या साफ़ सफाई ना होने के कारण आज इस गांव के हालात क्या हैं। यहाँ से पैदल गुजरना तक मुश्किल हो चुका है। इस वक्त मेरे साथ गांव के कुछ लोग मौजूद हैं, जानते हैं इनसे कि इनकी क्या समस्या है। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मणिकांत शर्मा है जी।
मणिकांत जी, आप ये बताइए, ये जो जल भराव है क्या कारण है? चुनाव से पहले आप वादा किया गया था और अब तक पूरे नहीं हुए।
वादे का तो जी ऐसा है, यहाँ पे डेढ़ साल से समस्या है, ये डेढ़ दो साल से समस्या है और लगातार ये समस्या चली हुई है यहाँ पे। उसके बावजूद भी यहाँ पे ना तो प्रधान की देख रेख में कुछ हो रहा है, ना विधायक की देख रेख में कुछ हो रहा है। आप देख ही रहे हैं क्या हालात हैं, यहाँ पे लोग निकल नहीं पा रहे हैं और बुरा हाल है। वो सामने निकल के आ रहे हैं भैया, उन्हें भी आप देख सकते हैं। मकानों पे चढ़ चढ़ के आ रहे हैं डेली। यहाँ पे बच्चे, बीमारी फैल रही है लगातार यहाँ पे। बीमारी के साथ साथ में मतलब बुरा हाल है, आप देख सकते हैं चारों माई पानी पानी है यहाँ।
कारण कारण क्या है कि इस यहाँ जो पानी की निकासी नहीं हो रही है, तालाब की साफ़ सफाई नहीं हो पा रही है, या नाली खड़ंजे नहीं बन पाए हैं, क्या कारण रहा है?
असल में ये जो बहुमूल्य क्षेत्र जो है ये आपका मोमदन है, तो यहाँ पे मतलब प्रधान भी नहीं कर पा रहे या तो या फिर विधायक की गलती है, इसे भी कह नहीं सकते कुछ किसी के बारे में। पर ये हालात आप देख रहे हैं जो भी हैं आपके सामने है जी।
अच्छा, मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा, जो बराबर में आपके नाला जा रहा है, क्या तालाब है या क्या है जो इसकी साफ़ सफाई अभी तक नहीं हुई?
ये तालाब है जी, ये तालाब है, आगे जोड़ है, इस पर कोई कार्रवाई नहीं है।
हम्म
यहाँ पे प्रधान बने हुए भी एक साल होने को जा रहा है करीब करीब, कोई यहाँ पे साफ सफाई वाला नहीं
हम्म
और ये डेढ़ साल से चल रहा है
आता।
हम्म
जबकि यहाँ पे ब्लॉक की तरफ से भी हैं, गांव की तरफ से भी हैं, प्रधान जी की तरफ से भी हैं, सफाई वाले यहाँ पे कोई नहीं आता।
मामला यहाँ पर।
तो मुख्य कारण ये है कि अगर तालाबों की साफ़ सफाई हो जाए तो कहीं ना कहीं पानी की निकासी की ज़रूरत भी पड़ेगी और पानी का निकासी भी हो जाएगी अगर तालाबों की साफ़ सफाई हो जाए तो।
रास्ता तो सही है, बट ये जो यहाँ पे सफाई हो तो कोई दिक्कत नहीं है, सफाई ज़रूरी है यहाँ पे जी होनी, सफाई के लिए कोई आता ही नहीं है। और यहाँ पे के मौजूद राणा जी हैं, ये बताएंगे अपना कि क्या समस्या आ रही है।
हम्म। जी, क्या नाम है आपका?
जी, मोहम्मद यासिर है नाम मेरा।
मोहम्मद यासीन जी, क्या कारण है कि यहाँ पानी की निकासी नहीं हो रही है, लोग बाग पानी से?
बस कारण क्या सर, ये एक बात तो बताइए आप हमें। कारण ये है, अब एक आदमी को जिम्मेदार बना दिया है, किसी को भी जिम्मेदार बना दिया है, और जिम्मेदार आदमी का क्या काम है, वो अपनी जिम्मेदारी बाखूबी निभाए।
हम्म हम्म
अब इसमें हम आम पब्लिक थोड़ी बनाएंगे इस रास्ते को, हैं?
हम्म ये चुनाव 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 से पहले जो वादे हुए थे उन हाँ।
किसकी जिम्मेदारी है ये आपको पता है और हमें पता है। अरे वादे तो बहुत बड़े बड़े हुए सर, ये ना पूछो कितने बड़े बड़े वादे हुए। बस ये है कि मामला हमारी यही समस्या है, यही प्रॉब्लम है कि इस रास्ता जो है ये सही हो जाए। भाई हमारा किसी राजनीति से कुछ नहीं लेना, हमारा किसी दल से कुछ नहीं लेना, भाई हम तो आम इंसान हैं, इसलिए हम राजनीति के चक्कर में फंस गए और ये रास्ते का जो मामला है वो बहुत ही कड़ा हो चुका है। तो हमें क्या लेना राजनीति से। डेढ़ साल से बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ रही है यहाँ पे सर, देखिए आप, आप ही तो देख रहे हैं। तो इसलिए आपसे दरख्वास्त है और योगी जी से भी दरख्वास्त है कि हमारे रास्ते को बन, बनवाने की कोशिश करें।
ठीक है, देखिए ये तो Nanu गांव के ग्रामीण जिन्होंने अपनी समस्या बताई। आप देख सकते हैं कि बराबर में ये तालाब है, तालाब के जो साफ़ सफाई ना होने के कारण है रास्तों में जल भरा हुआ और सामने ही देख सकते हैं बिल्कुल एक धार्मिक स्थल भी है, मस्जिद भी है। अगर ऐसे धार्मिक स्थलों के सामने से भी साफ़ सफाई नहीं होगी तो आम लोगों के साथ में क्या समस्या का समाधान यहाँ के जनप्रतिनिधि करेंगे। Rihan Alam, news world India, Meerut.